नमस्कार दोस्तों रंजीत तंजोराट में आपका स्वागत है और बहुत मज़े में होंगे आप और आज का बहुत पावन दिन है मोदी जी आज उज्जेन में महांकाल के परिस्टर का उद्गाटन कर रहे हैं और मैं सिव परिवार की पेंटिंग बना रहा हूं तो बहुत अच्छा से योग है तो मैं दिखाता हूं आपको छोटी मंदिर की पेंटिंग है सिव परिवार जिसमें कार्ति के है गणेश जी है माता जी है और सेम्स संकर भगवान है तो पूरा सिव परिवार है पहले क्या होता था कि पोश्टर लगाते थे लोग कि इस चोटी पेंटिंग मिलेगी नी तो वह मैंने बनाना चलू किया चोटी चोटी पेंटिंग सालवर से बहुत बहुत पेंटिंग बंद रही बहुत ओडर है चोटी पेंटिंगों का तो आड यह 6 बाए 8 इंच से लेके जित्ति इससे उपर जो भी होता जैसे कि 6 बाए 8 हो गई 8 बाए 10 हो गई 10 बाए 12 नो बाए 12 बार बार बाए 14 बार बार बाए 16 यह सब छोटी चोटी पेंटिंग है तो जिस मंदिर के कई चोटा मनंदीर होता है तो नापक हिसाफ से इन क्या होता है कि सबसे पहले हमें इसकेज करते हैं पेपर के उपर उसके बाद में एमबोज का काम होता है कलर का काम होता है और एमबोज का काम होने के बाद में गोड लगता है गोड की में उसमें बारीकी का काम किया जाता है और जो कलर प्लेन कलर भरने के बाद में इसमें सल जो बने वे हैं उनकी सेटो लगाते हैं लोग ब् केलिकों से बारिक काम करना होता है चोना क्षेटनी होगी से और यह काम किया जाता है पूरी डीटेल दे रखिए ये भगवान सीव इनमें चंद्रमा सुसो भीध है और गंगा जटा से निकल रही है और गले में सर्प लिप्टे हुए माला की तरह ये भगवान कार्थी के और ये पार्वती माता जीव और ये स्री गनेस रिद्धी सिद्धी के दाता पूरा हाथ का काम है कलव ब्रस का काम है और रियल बॉल्ड का काम है आप लोगों कोई भी बनवानी हो तो मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं घर के मंदिर में कोई भी सब्जेक्ट हो जरूर नहीं कि जो मैं वीडियो बना रहा हूं वही बनवाना है वही हम बनाते हैं ऐसा नहीं है आपके मन में कोई भी सब्जेक्ट हो वह हम बनाते हैं और अगर मेरा नंबर आपके पास नहीं है तो मैं आपको नंबर बतायता हूं आप नोट कर लिजे मेरा नंबर है 931-3322-431 और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को सेर जरू करना साथ साथ सब्सक्राइब करें लाइक करें और बेल आइकन को जरू दबाएं क्योंकि बेल आइकन आपको मेरे सारे वीडियो देखनों को मिलेंगे जो हर बार मैं नहीं नहीं प्रेंटिंग बनाता हूं और उसके वीडियो अपलोड करता हूं तो धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में जाहिन